Dosto Aaj ke is video के अंदर आप देख रहे हो Maruti Suzuki jimny. हालांकि लॉन्च हुए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, लेकिन आज के इस वीडियो के अंदर कुछ अलग और डिफरेंट देखने वाले हो। ये मॉडल जो आप सामने देख रहे हो ये है अल्फा ऑटोमेटिक वेरिएंट, जिसकी प्राइस एक्स शोरूम इन दिल्ली रखा गया है 14.89 लाख रुपीज़ के करीब, यानी चौदह लाख नब्बे हज़ार रुपये के करीब इस गाड़ी का प्राइस रखा गया है इन एक्स शोरूम दिल्ली। और इससे ऊपर वाला मॉडल आता है अल्फा डुअल टोन ऑटोमेटिक, जिसकी प्राइस रखी गई है पंद्रह लाख पाँच हज़ार रुपये के करीब। लेकिन आप इसके फ्रंट का फेस अगर देखोगे, हालांकि आपने पहले इसका लुक देख रखा होगा, रोड पर कई बार चल चुकी है गाड़ी, कई लोगों के पास ये गाड़ी आ चुकी है, लेकिन फ्रंट का फेसिया देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी कमाल का रखा गया है। यहाँ पे देख सकते हैं सेवन स्लॉट आपको ग्रिल देखने को मिलेगा, बीच में आपको सुजुकी की लोगो देखने को मिल जाती है। सर्कल शेप में इस गाड़ी के अंदर आपको हेडलैम्प्स देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप इसके टॉप मॉडल को भी खरीदोगे तो ओ के साथ टर्न इंडिकेटर ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा। ओ के नीचे ही आपको टर्न इंडिकेटर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, लेकिन ओ को डुअल टोन कलर में रखा गया। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक के साथ ओ नजर आ रही है। हालांकि इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा दबंग लुक दिया गया है, लेकिन ये मार्केट में जब चलती है तो थार से थोड़ा सा दबते हुए नजर आती है। लेकिन ऑफ रोडिंग के मामले में ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। अगर आप इस गाड़ी को खेतों में भी चलाओगे तो काफ़ी अच्छे से ये चलने वाली है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं। ये फोर व्हील ड्राइव के साथ इस गाड़ी को रखा गया है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी बात है। इसकी ब्रेथ की बात करूँ तो one six forty five M M के करीब इसकी ब्रेथ को रखा गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट के टायरों में आपको डिस्क ब्रेक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। टायर प्रोफाइल की बात करूँ तो उसमें आपको वन नाइन्टी फाइव एटी की टायर दी जाती है और आर फिफ्टीन इंच के करीब इस गाड़ी के अंदर आपको एलॉय व्हील्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और ये देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत डिजाइन के साथ इस गाड़ी के अंदर एलॉय व्हील्स रखा गया। और यहाँ पे फुट ब्रेकर भी आपको देखने को नहीं मिलता इस गाड़ी के अंदर, वो एक्सेसरीज के पार्ट है, आप बाहर से भी लगवा सकते हो आफ्टर मार्केट, और एक्सेसरीज के तौर पर सुजुकी वाले भी आपको ऑफर कर देंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको ब्लैक डोर हैंडल्स देखने को मिलते हैं और ब्लैक जो मोटी ब्लैक पट्टी दी गई है ना गाड़ी के चारों तरफ, वो काफ़ी खूबसूरत लगती है। ये वाला भी काफ़ी अच्छा खासा लगता है, एक लगता है कि हाउस सा बना रखा है, मतलब खूबसूरत लगता है। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा लुक दिया गया है इस गाड़ी को, और इसके चरखुट शेप में दिया गया है, जैसे कि एक गाड़ी आती है गोल से शेप में रहता है, लेकिन इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और अच्छा डिजाइन दिया गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर थार और इसमें ऑफ रोडिंग करवाया जाए, यानी jimny और थार में ऑफ रोडिंग करवाया जाए, तो ये गाड़ी jimny आगे निकल सकती है ऑफ रोडिंग के मामले में। इसके अलावा स्पेयर टायर आपको यहाँ देखने को मिलता है, जो कि ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। स्पेयर टायर को आप देख सकते हैं किस तरीके से कवर करके दिया जा रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं ब्रेक लाइट देखने को मिल जाता है। स्पॉयलर्स इस गाड़ी के अंदर ऑफर नहीं किया जाता है, लेकिन इस गाड़ी के अंदर आपको ब्रेक लाइट भी देखने को मिल जाता है। नॉर्मल एंटीना इस गाड़ी के अंदर दिया जाता है और ऊपर देख सकते हैं रूफ में आप यहाँ पे अच्छा खासा लुक दिया गया है। लेकिन इसके अलावा इसके बूट स्पेस को देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छा खासा इस गाड़ी के अंदर बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, जो कि 211 लीटर का इस गाड़ी के अंदर आपको बूट स्पेस देखने को मिलता है। और यहाँ पे देख सकते हैं इलेक्ट्रिक आपको टेलगेट दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी बात है। यानी देख सकते हैं कितने बड़े बड़े डब्बे हैं, चार डब्बे रख सकते हैं, उसके बाद भी आपको थोड़ा सा बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी बात है। और 211 लीटर का बूट स्पेस इस गाड़ी के अंदर ऑफर किया गया है, तो ये भी काफ़ी कमाल की बात है। और यहाँ पे देख सकते हैं सारा सामान अटैच हो चुका है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी बात है। इसके अलावा अगर जैसे टेल डोर को आप ऑफ करते हो, यहाँ पे देख सकते हैं जो स्प्लिट टायर का डिजाइन रखा गया है वो काफ़ी प्रीमियम रखा गया है और इसका रियल लुक काफ़ी कमाल का लगता है। एक लगता है ऐसे कि घर सा बना रखा है अंदर और काफ़ी प्रीमियम लगता है। लेकिन अगर वहीं अगर इसके साइड प्रोफाइल को देखोगे तो जैसे कि मैंने आपको ब्रीथ बताया था, इस गाड़ी की ब्रीथ रखी गई है 1645 mm के करीब। लेकिन इसके इंटीरियर में चल के बैठते हैं तो वहाँ पे आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलता है। जैसे ही आप इसके इंटीरियर में बैठोगे तो यहाँ पे आपको फैब्रिक सीट्स ही देखने को मिलेगा और ये हैंडल्स देख सकते हैं काफ़ी कमाल का दिया गया है। कुछ इस तरीके से आप बैठोगे तो कुछ इस तरीके से आप आसानी से डोर को लॉक कर सकते हैं। और यहाँ पे सुजुकी की लोगो और यहाँ पे देख सकते हैं आपको स्टीयरिंग के साथ थोड़े बहुत कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। इस गाड़ी के अंदर आपको क्रूज कंट्रोल का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है और सामने आप देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे भी आपकी गाड़ी कितनी स्पीड चल रही है सारा डिटेल आपको मिलता रहेगा। इसके अलावा इस गाड़ी में जो टच स्क्रीन डिस्प्ले का साइज रखा गया है वो 9 इंच के करीब रखा गया है, जो कि Android Auto, Apple car play जैसे कनेक्टिविटी फीचर से लैस होगा। इसके अलावा इस गाड़ी में आपको power steering, power window front में देखने को मिलेगा, पावर विंडो रेयर में देखने को मिल जाएगा, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जैसे बेहतरीन फीचर्स इस गाड़ी के इंटीरियर लुक्स में शामिल होने वाला है। यहाँ पे आपको सारे एसी वेंट, सारे कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक यूएसबी चार्जिंग का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, लेकिन फ़ोन रखने के लिए यहाँ जगह नहीं दी गई है। और यहाँ पे देख सकते हैं फोर व्हील ड्राइव का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसके अलावा हैंड ब्रेक पीछे देखने को मिल जाता है और यहाँ से आप विंडो को कंट्रोल कर सकते हैं। जो विंडो कंट्रोल का सिस्टम होता है वो यहाँ पे दिया गया है हैंड ब्रेक के साथ में, और डोर के साथ में सारा विंडो का कंट्रोल देखने को नहीं मिलता और फैब्रिक सीट ही दी जाती है इस गाड़ी के अंदर। तो कुछ इस तरीके से लुक रखा गया है इस गाड़ी के इंटीरियर में और अच्छा खासा फीचर्स देखने को मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर। लेकिन वहीं अगर सेफ्टी फीचर्स की बात करूं तो इस गाड़ी के अंदर जो सेफ्टी रखा गया है वो काफ़ी कमाल का रखा गया है। जैसे कि इस गाड़ी के अंदर आपको anti lock braking system, brake assistant, central locking, power door locks, छः एयर बैग का भी ऑप्शन इस गाड़ी के अंदर ऑफर किया गया है। Driver airbag, passenger airbag रहने वाला। इसके अलावा आपको साइड एयर बैग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जैसे बेहतरीन फीचर्स इस गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाता है और साथ में आपको इंजन इमोबिलाइजर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ईबीडी का भी ऑप्शन इस गाड़ी के अंदर ऑफर किया गया है, इलेक्ट्रॉनिक असेबिलिटी प्रोग्राम जैसे बेहतरीन फीचर्स इस गाड़ी के अंदर लेस है। अगर आप इंटीरियर में बैठते हो तो कुछ इस तरीके से फीलिंग आने वाली है। लेकिन दोस्तों अब सबसे इंपॉर्टेंट बात निकल कर आता है, इसमें स्पेस कितना दिया गया है। अगर हम रेयर में जाके बैठते हैं तो वहाँ पे स्पेस अगर चेक करते हैं तो इसमें देखते हैं कि कैसा स्पेस दिया गया है, कितना स्पेस दिया गया, बैठ कर कैसा फील आने वाला है। तो इसके रेयर रो में अगर हम बैठते हैं तो कुछ इस तरीके से देख सकते हैं दोस्तों। पहले तो आप देख सकते हैं बाहर से लुक कैसा रखा गया है और इसमें आप देख सकते हैं आर्म रेस्ट का भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता रेयर रो में। तो यहाँ पे देख सकते हैं टॉप मॉडल होने के बावजूद भी इस गाड़ी के अंदर आपको आर्म रेस्ट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। लेकिन स्पेस के मामले में काफ़ी बढ़िया है गाड़ी, ठीक ठाक है और बढ़िया रखा गया है। एक तरीके से देखा जाए तो पीछे भी आपको एक लाइट का ऑप्शन देखने को मिल जाती है, फ्रंट में भी आपको लाइट दिया गया है, पीछे आपको डिफॉगर देखने को मिल जाता है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसके बूट में आप यहाँ से बैठे बैठे ही आप बूट में सारे सामान को अपना ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है पार्सल ट्रे नहीं देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आप बड़ी आसानी से अपने सामान को पीछे बूट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा ये था कुछ लुक और काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रखा गया है इसके इंटीरियर को। लेकिन आपको ये गाड़ी कैसी लगती है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। स्पेस के मामले में भी काफ़ी ठीक ठाक है, छः फुट के करीब हाइट है और अच्छा खासा फील कर रहा हूँ इस गाड़ी के अंदर बैठ के। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा लुक रखा।
और ये बात तो आप लोगों को पता ही होगा कि इस गाड़ी का सामना रखा गया महिंद्रा थार से, जो कि दोनों गाड़ियां ऑफ रोडिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा मशहूर है। लेकिन थार का बोलबाला काफ़ी ज़्यादा है, उसकी फ्रंट फ्लोइंग्स ज़्यादा है, इसलिए Maruti Suzuki jimny थोड़ी सी दबते हुए नजर आ रही है। लेकिन।
ऑफ रोडिंग में काफ़ी बढ़िया बनाया गया है इस गाड़ी को। और ऑन रोड प्राइस की बात करो तो ये जो चौदह लाख नब्बे हज़ार रुपये की गाड़ी है, ये आपको ऑन रोड जाते जाते सत्रह लाख तेरह हज़ार रुपये के करीब पड़ जाएगी। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लेना, ताकि मैं आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो आप अपने तरफ से लाइक भी ज़रूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए thank you so much, धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना।